सीधा ये बड़ी जानकारी आपको बता रहे हैं, जो पुरानी pension पर केंद्र सरकार की आज बैठक होने वाली है कर्मचारियों के साथ। वित्त मंत्रालय की ये बैठक होगी। कर्मचारी संगठनों के प्रतिनिधि इस बैठक में शिरकत करने वाले हैं और ओ पी एस पर गठित कमेटी के सदस्य भी इस बैठक में मौजूद रहेंगे। N P S में सुधारों और तमाम बातों पर इस बैठक में चर्चा होने वाली है, यानी कि एक बड़ी बैठक पुरानी pension को लेकर, यानी कि old pension scheme O P S को लेकर यह बैठक होने वाली है आज वित्त मंत्रालय की। और वित्त मंत्रालय के साथ साथ यहां पर कर्मचारी संगठन और ओ पी एस को लेकर जो कमेटी गठित की है केंद्र सरकार ने, उस कमेटी के सदस्य भी इस बैठक में शामिल होने वाले हैं। जो कमेटी ओ पी एस को लेकर बनाई गई है उसने एक रिपोर्ट वित्त मंत्रालय को सौंपी थी और कई बातें ओ पी एस को लेकर इस कमेटी के सदस्यों ने बताई थी और कई बातें कही थी। अब कर्मचारी संगठन के लोग, कर्मचारी कितने सहमत है इस रिपोर्ट से और इस रिपोर्ट की बातों से, कमेटी के सदस्यों की बातों से कितने सहमत है कर्मचारी संगठन और तमाम सभी कर्मचारी, सरकारी कर्मचारी, इसी को लेकर आज ये बैठक होने वाली है। और और भी ज्यादा चर्चा करेंगे, हमारे संवाददाता स्पर्श शर्मा Delhi से जुड़ गए हैं सीधा फोन लाइन पर। स्पर्श, आज एक बड़ी बैठक होने जा रही है, तेईस जुलाई को पूर्ण बजट पेश किया जाएगा और उससे पहले ये बैठक ओ पी एस को लेकर कितनी महत्वपूर्ण और क्या पूरी अपडेट जानकारी इस बैठक को लेकर?
देखिए, बिल्कुल केंद्रीय बजट नजदीक है और उससे पहले ओ पी एस को लेकर केंद्र सरकार कोई अंतिम निर्णय ले, इससे पहले कर्मचारियों के साथ आज बैठक देखने को मिलती हुई नजर आएगी। नॉर्थ ब्लॉक में ये बैठक होती हुई नजर आएगी और उसके साथ साथ N P S में सुधार और तमाम बातों को लेकर इस बैठक में चर्चा होती हुई जो है नजर आएगी। दोपहर तीन बजे के आसपास ये बैठक जो है नॉर्थ ब्लॉक में देखने को मिलती हुई नजर आएगी। इस बैठक में अलग अलग कर्मचारी संघ के जो प्रतिनिधि हैं वो आज शामिल होते हुए जो है नजर आएंगे। ऐसे में old pension scheme को लेकर कोई नया अपडेट हो सकता है कि इस बैठक जो है आज देखने को मिलता हुआ नजर आ सकता है। और खासतौर पर अगर old pension scheme वापस नहीं आती है तो new pension scheme जो थी N P S, उसमें क्या किसी तरीके का बदलाव देखने को मिलता हुआ नजर आ सकता है। ऐसे तमाम विषयों को लेकर आज केंद्र सरकार और जो अलग अलग कर्मचारी संघ है उनकी आज जो बैठक है वो आज जो देखने को मिलती हुई नजर आएगी। हम जानते हैं किस तरीके से ओ पी एस को लेकर पूरे देश भर में अगर हम बात करते हैं तो जो जो कर्मचारी हैं वो अपनी मांग उठाते हुए जो है नजर आते हैं। अलग अलग जो कर्मचारी संघ के लोग हैं वो केंद्रीय वित्त मंत्रालय समेत जो प्रधानमंत्री है उनको जो है पत्र लिखते हुए जो है नजर आए थे और ओ पी एस को बहाल करने की मांग जो है वो आज सीधे तौर पर करते हुए नजर आते हैं और विपक्ष भी इसको एक बड़ा मसला जो है बनाता हुआ जो है नजर आ रहा था। और इन तमाम विषयों को जो है ध्यान में रखने के लिए केंद्र सरकार ने एक जो कमेटी है उसका फिलहाल गठन किया था पिछले दिनों और उसकी आज बैठक जो है वो अलग अलग जो कर्मचारी संघ है उनके साथ देखने को मिलती हुई नजर आएगी। ऐसे में ये भी माना जा रहा है कि old pension scheme ना होकर जो new pension scheme है उसमें ही कुछ बदलाव करके जो है वो आज जो है जो कर्मचारी है उनको राहत पहुंचाने को लेकर जो जो सरकार है वो आज जो है रास्ता निकालती हुई नजर आ सकती है। सोमनाथन समिति की रिपोर्ट के बाद जो सरकार है वो ये रास्ता जो है निकालती हुई जो है नजर आ सकती है। तो ऐसे में देखने वाली बात रहेगी कि क्या कोई जो बीच का रास्ता है वो NPS के जरिए निकलता हुआ नजर आता है या फिर old pension scheme को लेकर क्या कोई आज बड़ा निर्णय जो है वो इस बैठक में देखने को मिलता हुआ नजर आ सकता है।
बिल्कुल स्पर्श, लेकिन एक और जहां हम देख रहे हैं आज ये बैठक होने वाली है, ओ पी एस पर चर्चा होगी, साथ ही में NPS में सुधार हो सकते हैं जैसा आपने बताया, लेकिन जो कर्मचारी संगठन है वो चाहते हैं कि NPS को हटा दिया जाए और ओ पी एस को बहाल किया जाए। और साथ ही ये चेतावनी भी दी गई है कि उन्नीस जुलाई को अपने कार्यस्थल पर ही पूरा संगठन, पूरा कर्मचारी संगठन एक बड़ा प्रदर्शन करने वाला है लंच टाइम पर कई मांगों को लेकर, और ये मुख्य मांग रहेगी कि NPS को रद्द किया जाए और ओ पी एस को बहाल किया जाए।
देखिए, बिल्कुल कर्मचारी चाहते हैं कि जो old pension scheme है वो जो है बहाल होती हुई जो है नजर आई, ताकि उनका जो भविष्य है वो एक तरीके से सुरक्षित जो है देखने को मिलता हुआ नजर आए। लेकिन केंद्र सरकार ये भी देख रही है कि अगर old pension scheme वापस आएगी तो एक जो बड़ा जो वित्तीय भार है वो आज जो है सरकार पर पड़ता हुआ जो है नजर आ सकता है। ऐसे में ये जो बीच का रास्ते की बात मैं कह रहा था सोमनाथन समिति की रिपोर्ट के आधार पर, वो क्या कर्मचारी मानते हुए जो है नजर आएंगे या नहीं आएंगे, ये आज की बैठक में जो है देखने को मिलता हुआ नजर आएगा। अगर मान मान के चलिए कि जो नई pension scheme है उसके तहत जो पचास फीसदी राशि देने की गारंटी है उस पर सरकार विचार करती है, तो ये भी एक बड़ी बात जो है सरकार के पक्ष के तौर पर देखने को मिलती हुई नजर आएगी।
जी
लेकिन आ, क्या जो तमाम कर्मचारी संघ है वो इससे सहमत होंगे या नहीं होंगे, इन तमाम विषयों को लेकर आज की बैठक में चर्चा देखने को मिलती हुई नजर आएगी।
बिल्कुल स्पष्ट। चलिए, शुक्रिया आपका जुड़ने के लिए और तमाम चर्चा मेरे साथ करने के लिए।